नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल अंजलि न्यूज कॉर्नर में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। तेरी परछाई बनकर तेरे साथ रहने का इरादा करते हैं, कभी छोड़ेंगे नहीं तेरा साथ, तेरे साथ मरने का वादा करते हैं। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी बधाई हो और बहुत सारी शुभकामनाएं हो। तो चलिए अब शुरू करते हैं। हर वक्त जीतने का जज्बा होना चाहिए, क्योंकि किस्मत बदले ना बदले पर समय जरूर बदलता है। थोड़ा थोड़ा करके, दिन दिन करके जो आपके लिए बना है वो आपको ढूंढ ही लेगा। मोती कभी भी किनारे पे खुद नहीं आते, उन्हें पाने के लिए समुंदर में उतरना पड़ता है। हार तो वो सबक है जो आपको बेहतर होने का मौका देगी। अगर आप कुछ ऐसा पाना चाहते हैं जो आपने पहले कभी नहीं पाया, तो आपके कुछ ऐसा करना पड़ेगा जो आपने कभी पहले किया ही नहीं। दृढ़ निश्चय के साथ सुबह बिस्तर से उठो और मन की संतुष्टि से रात को वापिस आओ। शुरुआत करने का तरीका है कि आप बात करना छोड़ दें और बस काम करना शुरू करें। नींद से इतना भी प्यार ना करो कि मंजिल भी ख्वाब बन जाए। सिर्फ जानना काफी नहीं है, हमें अप्लाई करके भी देखना चाहिए। चाहना काफी नहीं है, हमें पाना भी चाहिए। जो चीज आप पाना चाहते हैं उसे पाने की पूरी कोशिश कीजिए। असाधारण चीजें हमेशा वहां छुपी हुई होती हैं जहां लोग सोच भी नहीं पाते। अगर आप पॉजिटिव बोलेंगे तो आपको सब पॉजिटिव ही दिखेगा। अपने दिमाग को हर स्थिति में अच्छा देखने के लिए ही प्रशिक्षित कीजिएगा। अगर आप बुरी स्थिति में भी अपने आप को सकारात्मक रखते हैं तो ये आपकी जीत है। जब आप अपनी सोच को नकारात्मक से सकारात्मक में बदल देते हैं तो आपको सकारात्मक रिजल्ट मिलने शुरू हो जाते हैं। अगर आपने ये मन में ठान ही लिया है कि आप कर सकते हैं तो इसी में आपकी आधी जीत हो जाती है। हमारी जिंदगी साइकिल चलाने जैसी ही है, बैलेंस बनाए रखने के लिए हमें चलते रहना चाहिए।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली रंग यानी कि लकी कलर सी ग्रीन रहेगा और जो लकी नंबर है वो नंबर तीन बन रहा है। सितारे आपके बारे में कहते हैं कि जिस काम से रिलेटेड आपको काफ़ी देर से इंतज़ार करना पड़ रहा था, उसी काम से रिलेटेड कोई नेगेटिव बात आज आपको पता चलने की वजह से आपके ऊपर का तनाव और भी बढ़ सकता है।
जी हाँ, आज आपके लिए तनाव बहुत ही ज़्यादा बढ़ सकता है। परिवार के लोगों के द्वारा आपको सहयोग मिल सकता है, लेकिन थोड़ा मुश्किल भी लग रहा है। साथ ही साथ जितना हो सके उतना वाद विवाद झगड़ों से दूरी बनाकर रखिए। सबसे पहले तो मैं आपको यही सलाह दूंगी कि आप प्लीज़ अपनी ज़ुबान मत खोलिएगा, आपको आज शांत रहना है, कोई भी बुरे शब्द नहीं बोलना है। अगर बोलना है तो सोच समझकर हर चीज़ को बोलिए, तभी आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है आज के दिन के लिए। साथ में आज कई लोगों को जो जॉब करते हैं उनको कोई पदवी मिल सकती है। इसी के साथ ही आज निकट के परिवार परिजन जो हैं, सगे संबंधी हैं, वो आपके लिए बहुत ही सुखदमय आपको कोई समाचार दे सकते हैं। संतान की किसी समस्या को हल करने में आपका सहयोग पॉजिटिव रहेगा। आज आस पड़ोस की सामाजिक गतिविधियों में भी आपका वर्चस्व इंटरेस्ट बना रहेगा। प्रॉपर्टी के विक्रय संबंधी योजनाएं सफल रहेंगी। परिवार में खुशी भरा माहौल भी बन सकता है। आलस को अपने ऊपर प्लीज़ हावी मत होने दीजिए। आज आलस बहुत रुकावटें डालेगा, क्योंकि इसकी वजह से कई इंपॉर्टेंट काम रुक सकते हैं आपके। फिजूल की गतिविधियों में खर्चे की दिक्कत रहेगी। किसी को पैसा उधार मत दे, नहीं तो वापसी की उम्मीद आज नहीं लग पा रही है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना होगा, किसी भी उधार जो पैसा है वो बिल्कुल भी मत दीजिएगा आज के दिन। आज आपको मिले हुए पैसों का योग्य मार्ग से खर्च करना होगा, यानी कि अगर आप कुछ इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं, पैसा खर्च करना चाह रहे हैं, तो प्लीज़ सही तरीके से करें। आपके लक्ष्य की प्राप्ति के लिए आपके द्वारा बनाई गई प्लानिंग्स बहुत ही मददगार साबित हो सकते हैं। फिर भी ज़्यादा सतर्कता रखकर आगे बढ़ते रहिएगा। पर्सनल लाइफ के बारे में ज़्यादा ध्यान देने की वजह से काफ़ी सारी मुश्किलें आपकी बहुत ही जल्दी दूर होने वाली हैं, तो आपको भगवान पर भरोसा करके रखना होगा। आज किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है, मिलने का ऑफर अवसर मिल सकता है आपको। आज कई ऑफर्स भी मिलेंगे आपको। धार्मिक क्रियाकलापों में भी व्यस्तता बनी रहेगी। काफ़ी पूजा पाठ में अपना दिन समय स्पेंड कर सकते हैं, जिससे आपके तन और मन को बहुत ही खुशी मिलेगी। फ्रेंड्स की सलाह भाग्य उदय का काम कर सकती है आपके लिए। कोर्ट कचहरी में अगर आपको कोई केस चल रहा है तो फैसला आज आपके पक्ष में रहेगा और कई लोगों के लिए नहीं रहेगा। तो कहा जा सकता है कि मिला जुला समय रह सकता है, कई लोगों के लिए हाँ है तो कुछ लोगों के लिए ना है। लेकिन अपने विरोधियों की गतिविधियों को नज़रअंदाज मत कीजिएगा। आप किसी साजिश का, षड्यंत्र का शिकार हो सकते हैं, आप उलझ सकते हैं उस चीज़ में और आपको पता भी नहीं चल पाएगा कि ऐसा क्या हो गया। आर्थिक इन्वेस्ट संबंधी कार्यों में बहुत ही सोच समझकर फैसला लें। अगर संभव हो सके तो उन्हें फिलहाल टालने में ही अभी भलाई है।
आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं बिजनेस करियर की। आज व्यवसायिक गतिविधियों में बहुत ही पॉजिटिव हलचल होने वाली है। इंपॉर्टेंट ऑर्डर मिल सकते हैं, आर्थिक स्थिति बेहतर बनेगी। जो लोग किराने का काम करते हैं उनके लिए आज बढ़िया दिन साबित हो सकता है, स्पेशली जिनका बड़े स्केल का काम है। अगर आप स्थान परिवर्तन करना चाहते हैं, उसकी प्लानिंग्स बना रहे हैं, तो अभी कुछ समय के लिए उसे टाल दें। थोड़े समय के बाद इस चीज़ के बारे में सोचिएगा, करिएगा, अभी कुछ भी करने का फ़ायदा नहीं है। साथ में करियर कहता है कि आज करियर से रिलेटेड बातों में दूर दृष्टिकोण रखकर योजना बनाएं। अगर आप प्लानिंग्स बना रहे हैं, कुछ करना चाहते हैं, तो आपको भविष्य के बारे में पहले सोचना होगा कि इसका रिजल्ट आने वाले दिनों में कैसा रहेगा, तभी आपको वो काम करना चाहिए, नहीं तो अभी वो रहने दीजिए। अगर किसी बिजनेस में साझेदारी की योजनाएं बन रही हैं तो फ़ौरन उस पर अमल करें। इस समय परिस्थितियां लाभदायक भी बनी हुई हैं। साथ ही में धन की प्राप्ति के ग्रह योग बने हुए हैं जो कि आपको उचित मार्गदर्शन करेंगे, जिससे आप अधिक से अधिक लाभ प्राप्त कर पाएंगे। कार्यक्षेत्र में किसी भी प्रकार का जो परिवर्तन है वो थोड़े समय के लिए बात कीजिएगा, अभी टाल दें, जैसा कि मैं शुरुआती कहा था, यह आज आपको बात याद रखनी है। काम से रिलेटेड हुई गलती का आपके रेपुटेशन पर बहुत ही ज़्यादा असर और बुरा असर पड़ सकता है, इसीलिए काम को सही ढंग से करें। बॉस की नाराज़गी मिल गई तो आपके लिए ऑफिस पे ठहरना मुश्किल हो सकता है, क्योंकि बॉस आपसे कुछ ज़्यादा ही गुस्से में बात कर सकते हैं। तो आपको हर काम को निपुणता से, एकाग्रता से करना पड़ेगा, जिससे कि कोई भी दिक्कत और अड़चन ना आने पाए। तो ये बात की बिजनेस और करियर की, बात करते हैं लव लाइफ की। लव लाइफ कहती है कि आज पति पत्नी के बीच जो संबंध है माधुर्य रहेंगे, लेकिन किसी नज़दीकी रिश्तेदार का हस्तक्षेप गलतफहमियां पैदा कर सकता है। आप एक दूसरे के साथ शक सी दृष्टि से देख सकते हैं। साथ में लव लाइफ में आज स्थिति इस प्रकार से बनी हुई है कि भावनात्मक रूप से आपको अपने पार्टनर के द्वारा कई लोगों को तकलीफ भी हो सकती है। महिलाओं को मनचाहा साथी मिल सकता है, जल्दी ही आपका रिश्ता भी आ सकता है। घर परिवार के सुख शांति के लिए जीवन साथी की पूर्ण समर्पण की भावना रहेगी, आपके हर कदम पर वो साथ रहेंगे। घर का जो एनवायरनमेंट है वो बहुत ही बढ़िया और शांतिपूर्वक हो सकता है। अगर आप उसे बनाने की कोशिश करते हैं तो ही सब कुछ ठीक रहेगा। तो ये बात की हमने अभी लव लाइफ की, और अब बात करते हैं आज के स्वास्थ्य के बारे में। तो हेल्थ कहती है कि ज़्यादा मेहनत की वजह से नसों में खिंचाव या दर्द की शिकायत हो सकती है। समय समय पर उचित आराम लेना आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। कई लोगों को यूरिन इन्फेक्शन हो सकती है, तो इसका जल्दी से इलाज करवाएं। अगर आप सही टाइम पे इलाज करवाते हैं तो बहुत ही जल्दी ठीक हो सकती है। कई लोगों को पीठ की तकलीफ भी होगी, इस समय चोट लग सकती है छोटी मोटी, या फिर पैर में मोच आ सकती है, तो ध्यान से आपको काम करना चाहिए।
वाहन भी सावधानी पूर्वक चलाएं, अपना ध्यान रखिएगा। तो अब अंत में बात कर लेते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपको जो है माँ संतोषी की पूजा करनी चाहिए, या फिर अगर आज आपके दिन जो है आप मंदिर में जाकर देसी घी का दीपक जलाते हैं, साथ में आज चंदन का जो है धूप वगैरह या फिर अगरबत्ती जलाते हैं तो बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। आपके घर में भी ऐसे ही सुख में शांति और बनी रहेगी। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।